मनी लॉन्ड्रिंग मामले में गिरफ्तार IAS पूजा सिंघल और CA सुमन कुमार सिंह की रिमांड अवधि चार दिन और बढ़ गई है। रिमांड अवधि खत्म होने के प्रवर्तक निदेशालय की टीम ने दोनों को न्यायाधीश के समक्ष पेश किया। इस दौरान ईडी के वकील ने पूजा सिंघल के लिए नौ दिन और और सुमन कुमार के लिए पाँच दिनों की रिमांड अवधि बढ़ाए जाने की मांग की। इस पर न्यायाधीश ने दोनों के लिए चार दिनों की रिमांड की स्वीकृति दे दी है। गौरतलब है कि पूजा सिंघल और CA सुमन सिंह को रिमांड पर लेकर ईडी की टीम पूछताछ कर रही थी। सोमवार को रिमांड अवधि खत्म होने के बाद न्यायाधीश के समक्ष आज पेश किया गया, जहां से दोनों को और चार दिन के रिमांड की स्वीकृति ईडी को मिल गई है। ईडी के विशेष जज पीके शर्मा ने दोनों आरोपियों की रिमांड अवधि और चार दिनों के लिए बढ़ा दी है। सोमवार को बुद्ध पूर्णिमा की छुट्टी होने के चलते दोनों आरोपियों को ईडी के द्वारा स्पेशल जज प्रभात शर्मा के आवास पर पेश किया गया और उनसे दोनों की रिमांड अवधि बढ़ाने की मांग की गई थी। इससे पहले दोनों को पाँच दिनों के रिमांड पर ईडी को पूछताछ के लिए सौंपा गया था। आज दोनों आरोपियों की रिमांड अवधि खत्म हो गई थी। उधर रांची स्थित ईडी को जोनल ऑफिस के दुमका डीएमओ कृष्ण कुमार किस्कू और पाकुड़ डीएमओ प्रमोद कुमार शाह से पूछताछ की। इन अधिकारियों से खनन मसले को लेकर सवाल किए जा रहे हैं। हालांकि साहिबगंज के डीएमओ बुलावे के बाद भी ईडी ऑफिस नहीं पहुंचे। ईडी के सूत्रों के मुताबिक पूजा सिंघल से आगे कई अन्य महत्वपूर्ण मुद्दों पर पूछताछ की जानी है। मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़े हुए कई अन्य आरोपियों के बारे में विस्तार से पूछताछ करनी है, इसलिए ये रिमांड बेहद महत्वपूर्ण है। जांच एजेंसी के द्वारा फिलहाल मनरेगा घोटाला से जुड़े मामले में जांच की जा रही है। इसी जांच पड़ताल के दौरान ईडी को खनन घोटाला से भी जुड़े महत्वपूर्ण दस्तावेजों और जानकारियां हाथ लगी हैं। उन मामलों की भी पड़ताल करने के लिए पूजा सिंघल को और कुछ दिनों के रिमांड में लेकर आगे पूछताछ की जाएगी, क्योंकि उस खनन घोटाले से जुड़े कई सफेद पोश सरकारी अधिकारी, नेताओं और कारोबारियों का कनेक्शन जुड़ता हुआ नजर आ रहा है। पंजाब केसरी टीवी के लिए रांची से सुमित कुमार की रिपोर्ट।